So आज हम नया सीखने वाले हैं glide to a spot. So इसमें यहाँ पर मैंने इंस्ट्रक्शन ऑलरेडी दे दी है और हम लोग इसको करेंगे। तो मैं पहले आपको दिखा दूं कि आज हम क्या सीखने वाले हैं जूनियर्स, वेरी वेरी इंटरेस्टिंग। तो हम ये भी अपनी स्टोरी में ऐड कर सकते। एक छोटी सी स्टोरी बनाई है, एक आउल है and there is one character, एक थीम है बैकग्राउंड, और ये कैसे ग्लाइड करते हुए वो अपने एक स्पॉट पे, मैंने उसको डिसाइड किया कि यहाँ पर वो उसका स्पॉट पे जाना है, कहाँ पर जाएगी अभी हम देखेंगे। सो, मैं आपको इसको बड़े स्क्रीन में दिखाती हूँ, so it will be more interesting to watch this. So see here, so आज हम सीखने वाले हैं ये। Now let's do this. तो इसके लिए हमने ऑलरेडी मैंने आपको बताया, तो मैं इसको अभी देखिए, अभी हमने ये बनाना है, तो अब हम कैसे जाएंगे न्यू पेज पे, अब वो भी सीखेंगे। And how to take block code description script area so that, तो ready with your pen pencil and note down कौन से इंस्ट्रक्शंस कोड लेने हैं आपको स्क्रिप्ट एरिया में यूज करने के लिए। So let's start with it. So सबसे पहले अब हम टॉप मोस्ट में जाएंगे, टॉप मोस्ट में हम टाइटल देंगे। तो आज हम क्या सीखने वाले हैं, glide to a spot. So एक कैरेक्टर रहेगा, उसको मैंने स्पॉट दिया है, वो आ, किस डायरेक्शन में जाके वो एक पर्सन के यहाँ जाएगा। सो, इस तरीके से आ, मतलब अब हम ये सीखेंगे। तो अब इससे पहले कि हम पहले एक न्यू पेज ले लेते हैं, फाइल में जाना है, टॉप मेन्यू में जाके न्यू। मुझे जब भी न्यू बनाना, ये ऑलरेडी बनाया है मैंने, अपने सेव किया हुआ था आपको दिखाने के लिए कि it will be easy to understand हम क्या सीखने वाले जूनियर। ओके किड्स, तो click on file, top most menu में रहता है आपके। न्यू फाइल पे हम जैसे क्लिक करेंगे, I will get this page, a new page. अब हमने इसको जो मैंने बताया था वो हमने अभी बनाना है, तो कैसे करना है हम लोग उसको देखेंगे। तो सबसे पहले आ, जैसे कि हम टाइटल का नाम देंगे, तो आज हम क्या सीख रहे हैं, glide to a spot. Okay, तो ये आज हमारा टॉपिक है जिसको हमने आज सीखना है। To make a character move across the stage. तो वो एक स्टेज पे है, उसको मैंने I have make them move to a particular direction is given कि आपको वहां पर आना है। सो, यहाँ पर आज टाइमिंग के रिलेटेड नहीं है because uh, ये स्टोरी में एक ऐसा हम प्ले uh, कर सकते हैं। तो लेट्स, अब मैंने टाइटल दे दिया है, today we are going to learn glide to a spot. ये एरिया में हमेशा जो भी आप स्टोरी का नाम देंगे वो हमेशा आपको यहाँ यूज करना है। Okay, remember juniors. Now moving, अब मुझे क्या करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने हमेशा बताया आपको कि हमें सबसे पहले बैक स्टेज लेना है। बैक स्टेज हमें थीम यूज करना है, तो हम जाएंगे राइट साइड बैकड्रॉप। बैकड्रॉप पे मैं जैसे ही जाती हूँ I will choose a backdrop. अब मैं आ, आपको बता चुकी हूँ, जब हमें अगर नाम पता है तो we can directly click on कि मुझे माउंटेन चाहिए, तो ऑलरेडी मैं वही प्लेस को ले रही हूँ और ये इसलिए लिया so that you can understand. अगर हमें नाम याद रहेगा तो हम डायरेक्टली सर्च कर सकते हैं। So no need to go on to folder और ढूंढने के लिए हम अगर हमें जब पता चल जाएगा, जब हम यूज टू हो जाएंगे इसके, तो हमें नाम। तो हमने सबसे पहले यहाँ क्या किया, राइट साइड में गए, I have click on choose a backdrop, मैंने सर्च में जाके क्लिक किया और माउंटेन मैंने थीम लिया। Now I want a one character over here, so अब मुझे जाना है चूज अ कैरेक्टर और मेरा कैरेक्टर में एक पीपल में है, so I know that name of that person, so I simply click which, because मुझे मेरे कैरेक्टर का नाम पता था इसलिए मैंने सर्च में डाला and I have taken. So I decided कि ये यहाँ पर रहेगी, ये मेरा uh, एक मैंने प्लेस दे दिया है now. Okay, now moving. अब हमने क्या किया, सबसे पहले लर्नर्स, सबसे पहले uh, देखिए हमने बैकड्रॉप सेट किया, then I choose a character और बैकड्रॉप में मैंने माउंटेन लिया and choose a character which करके कैरेक्टर मैंने चूज कर लिया। अब मैं चाहती हूँ कि अब हमारा आज का टॉपिक किसके रिलेटेड है, ग्लाइड अ स्पॉट। तो मैं एक कैरेक्टर मतलब एक एनिमल कैरेक्टर लूंगी आउल, एंड uh, उसका हम पोजीशन यहाँ देंगे एंड I will see. अब अब सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट क्या है कि हम एक्स एंड वाई जो यहाँ पर देखते हैं स्टेज के नीचे, इसको कैसे यूज करना है, कैसे हमको अब इनका कैसे रोल प्ले होगा। अभी तक हमने कलर देखा, इफेक्ट देना है, स्पॉट देना, आज हम देखेंगे ये जो एक्स एंड वाई है इनका कैसे यूज होगा एंड कैसे अब हमको इसको अंडरस्टैंड करना है। तो सबसे पहले मैं जाऊंगी अगेन राइट साइड में चूज अ स्प्राइट। जैसे मैंने अभी मैंने ऑलरेडी बताया, जब आपको नाम पता है तो you simply click, तो आपको instead of going to this so many folders, तो हम लोग एक कैरेक्टर, अगर आपको और कुछ लेना you can, तो मैंने आउल कैरेक्टर ले लिया एंड I want कि ये यहाँ पर बैठे, पर ये साइज में बड़ी भी लग रही है, सो, वो भी हम इसमें सीख लेते हैं। अगर मुझे एक तो ऑप्शन क्या है, यहाँ से हम इसका साइज कम कर सकते हैं, तो फिलहाल हम इसको सीखेंगे। There is another way जो मैंने बहुत बिगनिंग में बताया है, but initial you are in a beginner of the stage, तो हम स्टेप बाय स्टेप जाएंगे। तो मैं यहाँ से इसका साइज कम कर रही हूँ कैरेक्टर का, तो you can see the size of character go. So मैं चाहती हूँ, देखिए अभी ये एक्स है, अभी मेरा आउल का see the X and Y it is written over here, तो मैं चाहती हूँ ये यहाँ रहेगा। ओके, एंड ऑलरेडी हमने डिसाइड किया, जैसे पिक्चर्स में हम कैसे uh, देखते हैं ना, सीन होता है, वैसे ये यहाँ पर है एंड इस टाइम इसका एक्स एंड वाई यहाँ है। ओके, तो अब हमें इंस्ट्रक्शन देना, हमारा स्टेज रेडी है, स्टेज में हमने बैकड्रॉप डिसाइड कर लिया, चूज अ कैरेक्टर भी ले लिया, हमने दो कैरेक्टर लिए क्योंकि आज हमारा थीम है ग्लाइड टू अ स्पॉट, मतलब ये ग्लाइड करते करते इधर जाएगा। Okay, so we are going to learn this now. So अब इंटरेस्टिंग पार्ट स्टार्ट होने है। तो सबसे पहले अब कहाँ जाना है हमको, अब मुझे स्क्रिप्टिंग करनी है। तो I will go to my left side. Left side में कोड में जाना है। कोड डिस्क्रिप्शन, ये कलरफुल जो नाइन्स है हमें इनमें से यूज करके स्क्रिप्ट में ड्रैग एंड ड्रॉप करना है and then we can play a story. अब मैं आ, सबसे पहले मैंने हमेशा कहा है I want, और एवरी टाइम ये बोलूंगी कि सबसे पहले इवेंट में जाना है। इवेंट is the base ही है आपका कोई भी प्रोग्राम, ये जब भी आप स्टोरी, क्योंकि हम अभी कैसे हम एक एक पार्ट सीख रहे हैं स्टोरी के, तो ग्लाइड To Sprite में पहले ये अभी प्ले करना है तो मुझे green, when green flag click तभी वो प्ले होगा। जैसे आपको मैंने बिग स्क्रीन में होता है तो मैंने ग्रीन फ्लैग यूज किया था, सो that कि मेरी स्टोरी रेडी थी। Now I just want to play a story. Now सबसे पहले हमने क्या लिया किड्स, राइट साइड में गए, इवेंट में गए, इवेंट में मैंने when green flag click ले लिया। अब मैंने क्या बताया आपको क्या चाहिए अभी मोशन, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि अभी यहाँ पर ये कलर चेंज करना है तो लुक्स में आता है, लेकिन अब मैं इसका कुछ लुक्स नहीं चेंज कर रही। I want कि ग्लाइड करते करते यहाँ पर आए। ओके, तो पहले मैं एक्स एंड वाई देखिए, अभी आपका main focus X and Y पे जूनियर देखो कहाँ पर है, X minus one seventy and Y one forty six. ये किसका है ये भी आपको ध्यान रखना है जूनियर कि ये किसको सेलेक्ट किया, ये उसका पोजीशन बता रहा है यहाँ पर एक्स एंड वाई में। अगर मैंने ये कैरेक्टर दूसरा लिया विच वाला, तो उसका यहाँ पर एक्स एंड वाई दूसरा है क्योंकि वो इस इस पर एट प्रेजेंट वो यहाँ पर है। अब मुझे किसको ग्लाइड कराना है, अभी आप इसको भी करा सकते हैं, बट मैं चाहती हूँ मेरी आउल वो आपको आपके अकॉर्डिंग स्टोरी जैसा जिसको आपको ग्लाइड करना you can choose, but मैं चाहती हूँ मेरी आउल है वो यहाँ पर आए इसके शोल्डर पे, ओके कैरेक्टर के, तो विच के कैरेक्टर पे आउल यहाँ पर आएगी। तो मैं चाहती हूँ कि मैं पहले आउल को चूज करूंगी। I will see where is the position of X and Y. Okay, तो यहाँ पर करंट उसका प्रेजेंट, यस, तो it is a present यहाँ पर है, राइट। तो मैं जाऊंगी motion and I want glide X and Y, मतलब यहाँ से यहाँ से उसको किधर जाना है, ग्लाइड करते करते यहाँ पर। ओके, आउल को यहाँ आना है। तो अब मुझे ये चेक करना है कि यहाँ पर कौन सा एक्स एंड वाई होता है। तो यहाँ पर मेरे ये कैरेक्टर को देखो ट्वेंटी, अगर कैरेक्टर का पोजीशन देखेंगे ये है, बट मैं क्वेश्चन is this, अभी आप सोचो कि मुझे तो उसको यहाँ रखना है, तो क्या ये जो जगह खड़ी है वही पोजीशन को कंसिडर किया जाएगा? नो। तो वो करने के लिए हमें क्या करना है, मैं आउल के कर जाऊंगी मेरे कैरेक्टर को, और मैंने देखना है कि जब वो ऐसे आए तो वो कहाँ चाहिए। तो अब देखिए एक्स एंड वाई चेंज होगा, आपका ध्यान एक्स एंड वाई में होना चाहिए जूनियर्स। यहाँ पर मैं चाहती हूँ कि ये जब यहाँ से वो चेंज कर रहे हैं अपना पोजीशन तो वो यहाँ पर हो।
वो ग्लाइड करते करते कैरेक्टर के इस टाइम, तो देखिए यहाँ पर, देखिए यहाँ पर जब ये कैरेक्टर का देखिए डिफरेंट आ रहा है एक्शन, तो ये कभी नहीं लेना, हमें जो कैरेक्टर को ग्लाइड करना है उस कैरेक्टर को लेके जाना है एंड will see कि ये क्या। तो मैंने ये ऑटोमेटिक, अभी हमें टाइप करने की जरूरत है, ऑटोमेटिक आप लोग माल बता रहा है, तो मैं सिंपली यहाँ पर चेंज दिखाएगा, जो मोशन आपके कोडिंग ऑटोमेटिक चेंज होगा, आपको कुछ लिखना नहीं है कि ऑटोमेटिकली बता देगा कि ये कैरेक्टर को जब आए तो इसके पास ये पोजीशन पे बैठना चाहिए, मतलब ये एक्स एंड वाई तभी ये होने चाहिए। तो आपको कुछ ऐसा याद नहीं रखना है, it's very very simple. आपको सिंपली ग्लाइड में आप आ, हमें ग्लाइड तो ऑलरेडी एक दे दिया है, तो ग्लाइड करते करते वो वहां से यहाँ पर आ जाए। ओके, तो ये ग्लाइड करते करते ये पोजीशन पे आएगी। तो will see, अब मैं चाहती हूँ, अभी आप देखिए ये बन चुका है, ये मैंने इसका पोजीशन चेंज कर दी। Will see, देखिए मतलब यहाँ से आ गई। Very simple, very very simple. देखिए आपको कुछ याद नहीं रखना है यहाँ पर कि एक्स को मैं क्या दूं, वाई में भी कौन सा नंबर दूं, नो, सिंपली आपको यहाँ जाना है, आपको डिसाइड करना ये चाहिए, यहाँ पर X and Y automatically going to change. देखा ना आपने, let's see in the big screen. तो देखिए मैंने दे दी ग्रीन फ्लैग, देखिए जब मैंने दे ही दिया तो मेरी पिक्चर रेडी है, क्योंकि हमने ऑलरेडी डिसाइडेड है। तो इसलिए जो भी आप स्टोरी बनाएं छोटी, जब प्रैक्टिस भी करें आप लोग, तो पहले से डिसाइड कर लो क्या करना। कोई भी कैरेक्टर लो, डिसाइड करो, ग्रीन फ्लैग करके आप देख लो प्रॉपर प्ले हो रहा है कि नहीं। तो सिंपली ग्रीन फ्लैग सी, अभी देखिए if I want to stop, मैं जहां भी स्टॉप करूंगी ये उधर चेंज कर देगा, वहां पर वहां पर ये स्टॉप हो जाएगा। तो सी अगेन मैंने इसको दिया था यहाँ से, then ठीक है, it's very simple. Yes, now moving to the next topic. तो अब हम इसमें और कुछ सीखेंगे। यस, अब वो भी देखेंगे हमने क्या। तो ये ग्लाइड टू स्पॉट को टाइटल को लिख लो and just note down the steps and let meets on the next topic. तो अभी हम नया सीखते हैं, इसमें और इंटरेस्टिंग सीखेंगे।